Hello friends, स्वागत है आप सभी का R K the wonder kitchen में। आज बनाएंगे खस्ता मेथी मट्ठी। ये बहुत ही टेस्टी होती हैं और चाय के साथ में इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। बिल्कुल मार्केट जैसा बना के तैयार करेंगे। तो चलिए बिना देर के हुए मट्ठी बनाना स्टार्ट करते हैं। मट्ठी बनाने के लिए यहाँ मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है आधा कटोरी, आधा कटोरी कसूरी मेथी, दो चम्मच अजवाइन, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच खाने वाला सोडा। इतने ही सामान से हम मार्केट जैसी खस्ता मट्ठी बना के तैयार करेंगे। मट्ठी बनाने के लिए एक किलो मैदा लिया है। मैदा को अच्छे से छान लेंगे। छानने के बाद मैदा में अजवाइन ऐड करेंगे और साथ में ये नमक ऐड कर देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख सकते हैं, कम या ज़्यादा। खाने वाला सोडा भी ऐड कर देंगे और साथ में ये कसूरी मेथी भी ऐड कर देंगे। कसूरी मेथी ऐड करने के बाद अच्छे से हाथ से पहले सारी चीज़ों को मैदा में मिक्स कर लेंगे। ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मैदा में मिक्स हो जाएंगी। अब थोड़ा-थोड़ा करके रिफाइंड तेल को मैदा में डालेंगे और मैदा में डालने के बाद बहुत अच्छे से हाथ से मसलेंगे। रिफाइंड तेल में पाँच मिनट के लिए अच्छे से मसलते रहेंगे मैदा को। रिफाइंड तेल को मैदा में अच्छे से मसलने से इसकी बहुत अच्छी खस्ता मट्ठी बनके तैयार होती हैं। ये देखिए, रिफाइंड तेल अच्छे से मैदा में मिक्स हो गया है। मैदा को इस तरीके से मुट्ठी बांध के देखेंगे। अगर मुट्ठी बांधने में मैदा एक साथ इकट्ठी हो जाए तो समझिए अच्छे से इसमें मोयन डल गया है। गुनगुने पानी के साथ में मैदा को गूंद लेंगे। इसका टाइट सा डो बना के तैयार करेंगे और पानी को एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके मैदा को गूंद लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से टाइट डो बनाएंगे। आटे से भी थोड़ा सख्त रखेंगे। मैदा को थोड़ा-थोड़ा हाथ में लेंगे और इसे गोल शेप में बना के तैयार कर लेंगे। आप चकले पे या किसी चीज़ पे भी फैला सकते हैं। रोल बना लेंगे इसका। आप इस तरीके से चाकू से काट लेंगे। एक साइज में मट्ठी बनके तैयार होंगी। आप चाहे तो हाथ से लोइयां बना के भी मट्ठी बना के तैयार कर सकते हैं, या मैंने चाकू से छोटे-छोटे पीस में लोइयां काट ली। अब इस तरीके से हथेलियों के बीच में रख के मट्ठी बना के तैयार करेंगे। हल्का सा दबा देंगे इस तरीके से। ये बिल्कुल मार्केट जैसी मट्ठियाँ बन के तैयार होंगी। सारी मट्ठियाँ इसी तरीके से बना के रेडी कर लेंगे। या मैंने सारी मट्ठियाँ बना के तैयार कर ली हैं। अब मीडियम आंच पे तेल गरम कर लेंगे। तेल को गरम करने के बाद इसमें सारी लोइयाँ डाल देंगे और आंच को बिल्कुल हल्का रखेंगे। हल्की आंच पे ही मट्ठी बना के तैयार करेंगे। आंच बिल्कुल तेज़ नहीं रखेंगे क्योंकि ये ऊपर से सिक जाती हैं और अंदर से कच्ची रह जाती हैं, इसीलिए आंच को बिल्कुल हल्का ही रखेंगे। ये देखिए, हल्की आंच पे कितने अच्छे से मट्ठियाँ सिक गई हैं और इनका कलर भी अंदर और बाहर से ब्राउन हो गया है। इसे लगातार चलाते रहेंगे। चलाने के बाद मट्ठियाँ बिल्कुल बनके तैयार हो गई हैं। बाकी की मट्ठी भी इसी तरीके से बना के तैयार कर लेंगे। ये बहुत ही खस्ता बनी है। अब तेल में से इन्हें निकाल लेंगे।
टिश्यू पेपर के ऊपर भी निकाल सकते हैं। इसका जो भी एक्स्ट्रा तेल होगा वो टिश्यू पेपर पर ही रह जाएगा। एक Matthi मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी बढ़िया से अंदर तक Matthi सिकी है, बहुत ही खस्ता बनी है। साथ में मैंने थोड़े से नमक पारे भी बना लिए थे, ये भी बहुत अच्छे से अंदर तक ब्राउन हो गए हैं और बहुत ही खस्ता बने हैं, बिल्कुल मार्केट जैसे। आप इस तरीके के खस्ता Matthi और नमक पारे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।